नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Diet & Fitness में। मैं हूं आपकी होस्ट आकांक्षा। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि दिल का दौरा होने के बाद कौन सा आहार लेना चाहिए। शुरू करेंगे आज का वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे सब्सक्राइब बटन होगा, वो आपको दबाना है और उसके बाजू में एक बेल आइकन भी होगा, उसे भी आप दबा दीजिए ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो जब भी आएगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो जो भी हम रोज़ के आहार में सारे पदार्थ लेते हैं उसके हिसाब से हम आज की वीडियो में देखेंगे कि कौन से कौन से पदार्थों के ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान देना है और कौन से कौन से पदार्थ आपको चुनने हैं आपके आहार के लिए। उसमें से सबसे पहला पदार्थ है साबुत अनाज। तो जैसे कि आप सभी जानते हो कि अनाज जो है वो हमारे आहार का सबसे अहम हिस्सा होता है और अनाज से जो भी पोषक तत्व मिलते हैं जैसे कि विटामिन्स है या फिर फाइबर जो मिलता है हमारे शरीर को, वो बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है। खास करके जो सॉल्यूबल फाइबर होता है वो हमारे दिल के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारा वज़न नियंत्रित रखने के लिए भी ये मदद करता है। तो इसीलिए रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स के अलावा आपको साबुत अनाज जो होता है यानी कि फाइबर युक्त आटा है, चोकर युक्त आटा है, ऐसे अनाज का समावेश करना है। और ज्वार है, बाजरी है, बार्ली है या फिर जौ होता है, ओट्स होते हैं, ऐसे सारे अनाज का भी समावेश एक अच्छी मात्रा में करना है। अब बात करेंगे दाल की। अलग-अलग प्रकार की जो दाल होती है, तुअर, मूंग, मसूर, ऐसी सारी दालें आपको लेनी है आपके आहार में एक अच्छी मात्रा में, क्योंकि ये कैलोरीज में कम होती है और प्रोटीन से भरपूर होती है। तो आपके हर एक आहार में दाल का समावेश होना या फिर अंकुरित अनाज का समावेश होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि एक अच्छी मात्रा में जब भी आप प्रोटीन लेते हो तो आपको ज़्यादा भूख नहीं लगती है, लंबे समय तक ये आपका पेट भरा रखता है और ये आपका वज़न नियंत्रित रखने के लिए भी मदद करता है। अगला पदार्थ है ताज़े फल और सब्जियां। ताज़े ताज़े फल और सब्जियां जो होती है वो बहुत ही सारे विटामिन्स, मिनरल्स, फ्लेवेनॉइड्स और पॉलीफेनॉल से भरपूर होते हैं। उसी के साथ साथ फाइबर भी बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है इनमें। इसीलिए ताज़े ताज़े फल जो होते हैं, मौसमी फल जो आते हैं, उनका समावेश आपको आपके आहार में करना है। विटामिन सी है या फिर विटामिन ए युक्त फल जो होते हैं, पपाया है, संतरा, मौसम्बी है, आंवला है, ऐसे फलों का समावेश करना है जिनसे शरीर को अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स भी मिलेंगे। अलग-अलग प्रकार की ताज़ी हरे पत्तेदार सब्जियां है या फिर बाकी की जो भी सब्जियां होती है उनका समावेश भी आपको अच्छी मात्रा में करना है आहार में। ये सारे पदार्थ जब भी आप खाते हो तो बहुत ही अच्छी मात्रा में फाइबर मिलता है शरीर को, तो ये शरीर का जो कोलेस्टेरॉल होता है उसके नियंत्रण के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है और वज़न नियंत्रण के लिए भी आवश्यक है।
उसी के साथ साथ बहुत सारे पोषक तत्वों से ये भरपूर होते हैं, तो हमारी जो इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति होती है उसे अच्छा रखने के लिए भी ये बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। सबसे बेस्ट पर्याय ये है कि Snacks के तौर पे आप फलों का समावेश करें अपने आहार में और सलाद खाना भी चालू कर दें, क्योंकि आप सलाद जब भी खाते हो तो रॉ फॉर्म में वो सब्जी आपके पेट में जाएगी, तो उससे शरीर को बहुत अच्छी मात्रा में जो फाइबर होता है वो मिलेगा। और फलों से भी अगर आप पूरे फल खाते हो, फलों के रस के अलावा पूरे फल आपको खाने चाहिए ताकि उससे भी फाइबर जो होता है फलों के अंदर वो शरीर को मिलता है। अब बात करेंगे ओमेगा थ्री Fatty Acids की। ओमेगा थ्री Fatty Acids भी बहुत ही अच्छे होते हैं हमारे हृदय के लिए, तो इसलिए आहार में आप मछली का समावेश कर सकते हो। सालमन है या फिर मैकरल है, ऐसी मछलियाँ हफ्ते में एक या दो बार आप ले सकते हो। शाकाहारी लोगों के लिए अलसी जो है यानी कि फ्लैक्सीड और सूखा मेवा जो होता है, दिखने में बहुत ही छोटा-छोटा होता है लेकिन ये पोषक तत्वों से भरपूर होता है। तो अखरोट, बादाम, ऐसे सूखे मेवे का समावेश भी आप आपके Snacks के तौर पे कर सकते हो और अलसी का समावेश भी एक अच्छी मात्रा में आपको आपके आहार में करना है ताकि इससे शरीर को अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री Fatty Acids मिले। जिन जिन लोगों को heart attack आके जाता है उन्हें सबसे ज़्यादा ये सवाल परेशान करता है कि मैं Snacks में क्या खाऊं, क्योंकि जो आहार रोज़ का होता है, दोपहर का खाना है, रात का खाना है, वो फिर भी हम हेल्दी खा लेते हैं, लेकिन Snacks का टाइम ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा कुछ जंक फूड है या फिर तला हुआ है ऐसा खाने को होता है, या फिर ज़्यादा तौर पे घर पे भी बिस्किट है या फिर जो फरसान होता है, ये सारी मैदे की चीज़ें रहती है, तो वो तो आपको नहीं खानी चाहिए। इसीलिए ऐसे समय पे सूखा मेवा है या फिर चना जो आता है रोस्टेड, ऐसे हेल्दी ऑप्शंस का समावेश आप कर सकते हो आपके Snacks के लिए। अगला पदार्थ है Soya. तो Soya यानी कि सोयाबीन जो होता है, सबसे पहले तो वो प्रोटीन से भरपूर होता है और हमारा जो ब्लड प्रेशर है उसे नियंत्रित करने के लिए और हमारे कोलेस्टेरॉल को नियंत्रित करने के लिए ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। और क्योंकि ये प्रोटीन से भरपूर है तो शाकाहारी लोगों के लिए ख़ास तौर पे बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो जाता है। यहाँ पे Soya का समावेश अगर आप अभी तक नहीं कर रहे हो आपके आहार में तो Soya का समावेश करना चालू कर दीजिए। बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, सोयाबीन आता है, Soya चंक्स आते हैं, टोफू आता है, या फिर आजकल Soya मिल्क भी आने लगा है मार्केट में। इसमें से कोई भी पदार्थ का समावेश आप रोज़ के आहार में कर सकते हो। Soya के बहुत सारे Snacks भी आते हैं आजकल तो, जैसे कि मैंने बताया कि Snacks के लिए ऑप्शन नहीं होते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन Soya नट्स है या फिर Soya के जो चिप्स है, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस स्नैकिंग के लिए भी आजकल मार्केट में आते हैं, तो वो पर्याय भी आप ज़रूर देख सकते हो।
अगला पदार्थ है Green Tea. तो जिन जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा चाय या फिर कॉफ़ी की आदत है, वो लोग अपनी आदत के लिए थोड़ा सा Green Tea या फिर हर्बल टी से रिप्लेस करके देखें, क्योंकि ये जो फ्री रेडिकल्स का असर होता है, जो फ्री रेडिकल्स की वजह से डैमेज होता है हमारे शरीर में, उसे कम करता है। तो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है हमारी हृदय के लिए, उसी के साथ साथ हमारी त्वचा के लिए। पूरी तरीके से ये अंदर से डिटॉक्सिफिकेशन करता है हमारे शरीर का। तो अलग-अलग प्रकार के Green Tea है या फिर हर्बल टी है, इनका समावेश आप आहार में कर सकते हो। तो इस प्रकार से एक स्वस्थ और संतुलित आहार आपको लेना है। ज़्यादा जो जंक फूड होता है, तले हुए पदार्थ है, प्रोसेस्ड फूड होता है, इन सारे पदार्थों से दूर रहना है। जब तक आपके डॉक्टर बोलते हैं तब तक सही समय पे रेस्ट करना यानी कि आराम करना भी बहुत ज़्यादा आवश्यक है। उसके बाद फिर आप थोड़ी हल्की-फुल्की योगा है या फिर एक्सरसाइज है, ये करना चालू कर सकते हो। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें और अगर आपको कोई भी सवाल है तो वो भी आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हो। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।